सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी कुशल पूर्वक होंगे और मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनेंगे। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक उड़ान का पाठ दस, हर काम ठीक समय पर का अध्ययन करेंगे। इस पाठ में अच्छी आदतें और व्यवहार का वर्णन किया गया है। तो आइए पाठ के माध्यम से हम जानते हैं कि अच्छी आदतें और व्यवहार अपनाने से हम कितनी परेशानियों से मुक्त हो जाते हैं। पाठ दस, देबू स्कूल से आया तो उसे अच्छी खासी भूख लग चुकी थी। मुँह हाथ धोकर उसने खाना खाया और सो गया। उठा तो याद आया कि आज कार्टून चैनल पर एक नई फ़िल्म देखने को मिलेगी। झटपट टीवी खोलकर बैठ गया कार्टून फ़िल्म देखने। मम्मी बोली, अरे देबू, आज स्कूल का काम करना तो भूल ही गए, अभी होमवर्क कर लेना, फिर मज़े से टीवी देखना। पापा शाम को टाउन पार्क चलने के लिए कह रहे थे। मम्मी, मैं वहाँ से आकर होमवर्क कर लूँगा, देबू ने कहा। और कहते कहते देबू का मुँह फूल गया। मम्मी बोली, कहीं इसका मुँह न मूड ही न बिगड़ जाए और फिर सारा दिन बैठा रहेगा गुस्से में। इसलिए देबू अपना पसंदीदा सीरियल देखने के बाद बस्ता उठाकर बैठा ही था कि पड़ोस का अंशुल आ गया। वह बोला, देबू चलो लूडो खेलें। देबू बोला, हाँ हाँ खेलते हैं। और खेलते खेलते शाम हो गई। पापा ऑफ़िस से आए तो बोलो, बोले, चलो जल्दी, आज पार्क चलना है, वहाँ जाकर ताज़ी हवा में घूमने का आनंद लेते हैं। टाउन पार्क जाकर सचमुच देबू को बड़ा अच्छा लगा। टाउन पार्क के तीन चक्कर लगाने के बाद वह झूला झूलने लगा। धीरे धीरे रात हो गई और देबू को याद आया कि उसने तो होमवर्क ही नहीं किया और वह पापा से घर जल्दी चलने के लिए कहने लगा कि पापा घर जल्दी चलो, मुझे होमवर्क करना है। अभी मम्मी का पार्क में घूमने का और थोड़ा मन था, पर देबू की बात सुनकर वापस चलने को तैयार हुए। तभी देबू को नीता दिखाई दी, जो देबू के साथ स्कूल में पढ़ती थी। देबू को परेशान देखकर नीता ने पूछा, तुम्हें घर जाने की इतनी जल्दी क्यों है? इस पर देबू ने उदास होकर कहा कि मुझे होमवर्क करना है। नीता को बड़ी हैरानी हुई।
मैं तो स्कूल से आकर खाना खाने के बाद होमवर्क करती हूँ। उसके बाद सारा दिन खेलूं, कूदूं, कुछ भी करूं, मुझे कोई चिंता नहीं होती है। और हाँ, जानते हो, रोज़ रात को नानी से एक कहानी भी सुनती हूँ। यह सुनकर देबू का मुँह उतर गया। तुम्हारा कहना ठीक है नीता, मुझे होमवर्क पहले ही कर लेना चाहिए था। नीता बोली, हर चीज़ का एक टाइम टेबल बना लो। अगर तुम टाइम टेबल बनाओगे तो तुम्हें उसमें कहानी सुनने का भी एक समय रखना है, तब देखना तुम्हें कितना अच्छा लगेगा। अगले दिन देबू बदला बदला था। उसका हर काम सही समय पर हो रहा था। स्कूल से आकर खाना खाने के बाद उसने चंद्रलोक की यात्रा किताब पढ़ी, जो पापा ने बहुत पहले लाकर उसको दी थी। उसके बाद रात को मम्मी से कहा, मम्मी आप मुझे कहानी सुनाओ ना। मम्मी ने प्यार से उसे एक जादुई टोपी की बड़ी मज़ेदार कहानी सुनाई। सुनाने के बाद कहा, क्यों, तुम तो देबू इस समय रोज़ होमवर्क करते हो, फिर आज ये क्या है? देबू बोला, मम्मी वह गलत था, अब मैं सही समय पर सारे काम करूँगा, फिर मुझे खेलने के लिए भी समय मिलेगा। और हाँ मम्मी, मैं रोज़ आपसे एक कहानी ज़रूर सुनूँगा, याद रखना आप रोज रोज़ मुझे एक कहानी सुनाओगी। मम्मी हंसकर बोली, बिल्कुल। साथ साथ देबू की भी हँसी छूट गई। शिक्षा, हर काम ठीक समय पर करना चाहिए। तो बच्चों, आपने इस पाठ से क्या सीखा? तो आपने हमने सीखा कि हमें अपना हर काम सही समय पर करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सही समय पर कार्य करने से हमें कोई परेशानी नहीं होती है, अर्थात हम बहुत सी मुश्किलों से बच जाते हैं। तो धन्यवाद। आज का हमारा ये अध्याय यहीं पर समाप्त होता है। आशा है आप भी अपनी आदतें और व्यवहार समय के अनुसार चेंज करेंगे। धन्यवाद।